नवस्कार मैं हुरते का पांडे स्वागत है आपका पांच मिनट डीस खबरों में डानेवाला में ओयल इंडिया ग्यास के दो नमबर कुए से पिछले हफ्ते से ग्यास का रसाओ हो रहा है खबर मिलते ही उच्छ अदिकारी मौके पर पहुंचे और विश्यशग्यों की साहता से ग्यास को रोका तदह कल से कुए को बंद कर दिया है ओयल इंडिया के सबसे अधिक अदिकारी और करमचारी ने कल ग्यास के रिसाओ पर काबू करते वेग ग्यास को बंद कराया है आज फिर दो नंबर कोई से पाइपलाइन लीकेज की चलते हलका गैस का रिसा हो गया मौके पर मौजूद O.N.G.C. ओएल इंडिया के करमचारियों ने गैस रिसाव पर काबू किया जैसन बेग शहर में कोतवाली में किशन सिंग ने कोतवाल का पदभार ग्रहंड किया में कानून में शांती बनाये रखने में आमजन में विश्वास और अप्राध्यों में पुलिस का भै बना रहेगा पोकरण इलाके में दो कारों में हुई भीशन भिड़ंत में सड़क में पांच लोगों की मौके पर ही मौत हो गए वहीं चार लोग गंभी रूप से घायल हो गए हाथसे में जैसल मेर के साकरा प्रदान भी गंभी रूप से घायल हो गए है घायलों को जैसल मेर पोकरण और जोदपूर के एम्रियम अस्पिताल में भरती कराए गया है जानकरी के अनुसार हासा पोकरण इलाके के चाचा गाउं के पास शाम करीबन 5 बजे हुआ उस समय सीकर जिले के खाड़ो शाम के कुछ लोग जैसल मेर गूमने के बाद वापस लोट रहे थे इस दोरां चाचा गाउं के पास जबरतर्स फिरंथ हुई और हथसे में 5 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और 4 रोग कमभी रुष से घायल है अजमेर में जाहरीन के साथ मारपीट का वीडियो सोशल मेडिया पर वाइरल हो गया है दिली से घुमने आये जाहरीन के साथ अजमेर के आना सागर बारादरी पर आसमाजिक तत्वो दोरा मारपीट करने का मामला सामने आया है जानकरी के अनुसार बताय जा रहा है कि आसमाजिक तत्वों ने लादगू से मारतर उसकी बिटाई की और लहू लुहान हालत में उसे छोड़ कर वहीं भाग गए मौके पर मिली जानकरी के अनुसार आना सागर बारादरी पर अवैद रूप से गुलाव लच्छी बेची जाती थी जायरीन से पैसे की लेन दिन को लेकर कहा सुनी हो गई है जिसको कुछ लोगों ने फोन करकर उस लोगों को वहाँ लोगों को बुलाया और फिर जायरीन के साथ मातपीद की कथावाचक संज्वाला प्रसाद महराज ने कहा कि हमें भगवान के नाम का निरंतन जब करते रहना चाहिए इससे ही ईश्वर की प्राप्ती होती है साथी उन्होंने आवाहन किया कि शाम को ननी बाय का मायरा देखने जरूर पधारे बाडमेर लोग सब चुनाओ के पूर तीन राजियों में मिली सफलता के बाद कॉंग्रेस फोल एक्शन मूड में नजर आ रही है बाडमेर जिले के प्रभारी बीडी गल्ला ने बाडमेर का दौरा किया और कारकरता उसे मुलाकात की चोटा उदरपुर जिले के भगवानपुरा गाउं के पास भीशन एक्सिडेंट हो गया अग्यात वहन की टककर से बाइक जवार दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई हासे में कमभी रूप से लोगों को हस्पिटल पंचाए गया है जोटपुर जिले के सबसे बड़े पुलस थाना बेलाडा में जोटपुर ग्रामिन पुलस अधिक्षक रगुनाद गर्ग ने दौरा करते ही अधिकारियों की हरकम मजगई साथी सबी सिपाईयों ने सल्यूट किया तथा गाड़ ओव उनर की सलामी भी दी पुलिस उपाधिक्षक गर्ग ने पत्रकारों से बातसीत करते वे कस्पे की जनसंख्या के बारे में जानकारी ली पत्रकारों ने कहा कि कस्पे में रातरी गश्ट में भीड भाड़ वाले इलाकों में चक्का जाम हो जाता है तो वहाँ पर ट्राफिक पुलिस की ड्यूटी लगाए जाए ताकि आम लोगों को रहत मिल सके मतोड़ा के स्थानी ग्राम रोड़ों ने पुलिस ने मांग की है कि देडों तथा आउ जाने वाले सड़क पर सीनियर स्कूल के पास दो पढ़िया वहाँ को खड़ा करने से सड़क पर जाम लग जाता है तो स्थानी पुलिस ने उसके खिलाफ कारवाई करें मंदिर में प्रेस परवत्ता एड़ोकेट जैप्रकाश आमडेव ने बताया कि शनिवार शाम को हनमान गर दादा की आरती के तुरंद बाद मंदर पुजारीवा हनमान उपासक भी श्री अजजैन जसोल के सानदे में एक शाम शहीदों के नाम कारे करम कायोजन किया बानस कठा निनावा चेक पोस्ट पर BFF के निलाम की हुई गाड़ी से अंग्रेजी शराब के कुछ पेडिया वरामत की गई है चानबीन में सामने आया है कि अंग्रेजी शराब की 42 सो बोतले जिसकी कीमत 16,80,000 के आसपास है जांकरी के अनुसार बताया जा रहा है कि शराब पसकर BFF के निलाम की हुई गाड़ी में BFF की जवान की वर्दी पहन कर शराब के कारोबार कर रहे थे सुषना मिलने पर पुलिस ने चेक पोस्ट पर गाड़ी को रुखवा कर चेक किया तो अंग्रेजी शराब की बोतले बरामत की गई जालोर हॉस्पिटल की चौरा है पर लोगतंत्र महा उत्सप का मानव शंकला बना कर आम लोगों में एक संदेश देने का प्रयास किया गया अने वाले दिनों में देश में आम चुनाओ है ऐसे में लोगों की मद्दान के प्रतिजा गुरुप किया जा रहा है ताजा न्यूस अबडेट्स पानी के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें और शेर एंड कॉमेंट करना ना भूलें